असम को दसो को तक लूटने वाली हैं, असम के संस्कूर्ति को तबाह करने का सपना देख रहे हैं, महा जूट वाले बौकला रहे हैं। महा जोत वाले बड़े बड़े जूट बोलेंगे अफ़ाय फ़लाएंगे लेकिन असम के लोगों को उनसे सावधान रहना है सतक रहना है ये बाते कितनी जरूरी हैं ये कोकरा जार से बहतर भला कौन समझ सकता है ये चुनाव महा जोत के महा जूट और डबल इंजिन के महा विकास के बीच है कॉंग्रेस ने हमारे सत्रों हमारे नामगरों को अवैद कबजागिरों के हवाले किया एंडिये ने उन्हें मुक्त किया कॉंग्रेस ने बराक, ब्रह्मपुत्र, पहाड, मैदा, सब को भड़काया अंदर अंदर तकराव करवाया एंडिये ने इनको विकास के सेतु से जोडा है दिलों को दिलों से भी जोडा है कॉंग्रेस ने इन खेत्रों को पानी, बिजली, गैस, सडक ऐसी सुविधाओं के लिए तरसाया सालों तक तरसाया एंडिये हर सुविधा घर तक पहुँचा के लिए के लिए आज जीजान से जुटी हुई है कॉंग्रेस ने टी गार्डन में काम करने वाले साथियों को कभी पूछा तक नहीं ये एंडि की एकी ही सरकार है जिसने टी गार्डन्स में काम करने वाले मद्दूर भाई बेनों की हर चिंता के समाधान का प्रयास किया सवा तीन लाग से जादा परिवारों को भूमी के पट्टे देना हो मद्दूरी बढ़ाना हो टी गार्डन्स में काम करने वाली बेहनों बेटियों का जीवन आसान बनाना हो ये एंडिय की सरकार ने ही पूरी चिवटता के साथ पूरी संबेदन सिलता के साथ और सबका साथ सबका विकास सबका विकास मंत्र को ले करके पूरन करने का प्रयास किया है साथियों ऐसी कोई जन्जाती नहीं जिससे कॉंग्रेस ने विश्वास गात नहीं किया वहीं NDA सरकार, कोच, राजबाउशी, मौरान, मोटोक, सूतिया, सभी जातियों के हीत में कदम उठा रही है इसके लिए नई डेवलप्मेंट काउंसिल बनाने का काम यहां तेजी से चल भी रहा है हमारी कोशिस है कि हर जन्जाती को उनकी परंपरा, उसकी भाषा, उसके रोजगार के लिए सुरक्षा भी मिले, सम्मान भी मिले इस दिशा में निरंतर काम जारी है भाई और भेनों, मुझे संतोष है कि 2016 में, बिटी आर में, वो 2016 में, बिटी आर में, शांती और विकास का जो बादा हमने किया था उसे लेकर हमने बहुत इमानदार प्रयास किया है कॉंग्रेस के लंबे शांसन ने असम को बम, बंदुक और ब्लॉकेड में जोंक दिया था एंडिये ने असम को शांती और सम्मान की सौगात दी है आप याद कीजिए, यह अटल जी की ही एंडिये सरकार थी जिसने बोडो लेंड टेरिटोरियल काउंसिल का अधिकार आपको दिया और यह भी देखिए, एंडिये की वर्तमान केंदर सरकार है जिसने स्थाही शांती के लिए एतियासिक बोडो अकार पर मुहर लगाई है आज बीटीयार का विस्तार भी हुआ है और विकास की नई शुरुवाद भी हुई है बोडो लेंड के स्थाही विकास के लिए हमारा मंत्र है पीस, प्रोग्रेस